कि इस फिर आप सबकर सौंग अगराशन सेप्ट कि ओया तो अने शुरू हो गए है तो फिर ले एक वीडियो बचा एक मॉडल्स का वह जल्दी करा देंगे ठीकिए वह दो लेकिए बाद एक वीडियो ने दुदिए या इसका मोडल्स का मोड्स पूरे हो जाएंगे घिके सबको पता है कि अजिनलोग क्या बढ़ रहे हैं हम लोग ही पढ़ रहे हैं комп Cre點 एक एक लॉक सजुर्ण और दोस्तों हम लोग कि हम लोग सेक को साइनेटो पढ़ रहे हैं है और कलकी जो वीडियो आया था उसके अंदर हम लोगा ने 40 words किये थे ठीक है आज हम इस 40 से आगे बढ़ने वाले हैं यह लगबग आपके 300 की आसपास जाएंगे ठीक है और उमीद है कि ग्रेट डी जान तक इसकी इसकी बात है पटवारी की बात है तो सारे questions आपके हो जाएंगे किये आपके सामने है words rectify synonym बताना इसका credulous का synonym बताना है ठीक है रिप्रूफ का synonym बताना है और palate का synonym बताना है ठीक है इनके synonym बताओ उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं आंसर बता आपके comment कर दें एक दो तीन च्यार question के rectify, credulous, reprove और palate चलिए मैं वेट कर रहा हूं आपके comments का फटा फटा आउसर करें very good evening आप सबको ddr4 को दरा ब्लोग करें एक और रुख जो है रुख जए थाइंक्यू हरबजन जी हरबंस जी चलिए गुड़ी इवनिंग आप सबको भवानी जी को जोती जी को अरुबंस जी को सबको डिवनिग चलो शुरू करते हैं कि देखो राइटिफाय डिखो राइटिफाय का मतलब होता है किस चीज करूँ तर चुड़ार करक्षी शुदार करना ठीक है अब रेक्टिफाय से वर बनता है correct ही बनता है ना correct से word बनता है, incorrigible, incorrigible का मतलब होता है, जिसको correct नहीं कर सकते है, one who cannot be corrected, मतलब इतना बिगण जाता है कि इसको सही करना, impossible होता है, उससे हम लोग क्या बोलते हैं, incorrigible बोलते हैं, और rectify का मतलब क्या होता है, सुधारना होता है, ठीक है, synonym बताना है, आजी आप भी है, एक है सरमाजी, synonym बताना है, तो rectify का synonym क्या हो जाएगा, option आपका B हो जाएगा, ठीक है, reduce का मतलब कम करना होता है, pacify मतलब सांथ करना होता है, आगे देखो आगे आपका वर्ड है क्रेडियूलस क्या है दोस्तों क्रेडियूलस किसे को मतलब पता हो तो comment कर देखो क्रेडियूलस का मतलब क्या होता है देखो तो credulous का मतलब वो बंदा होता है जो हर किसी का विश्वास ख़र लेता है बड़ी आसानी से ठीक है one who believes anyone very easily ऐसा person जो हर किसी का बड़ी आसानी से विश्वास कर लेता है उससे बोलता है है credulous बोलते हैं ठीक है तो synonym क्या होजाएगा फनी तो नहीं होगा शिली मुर्क होता है यह भी नहीं होगा इनोसेंट बोला होता है गलीबल भी आपका इसरका होता है तो इनोसेंट नहीं होगा ऑप्शन आपका डी गलीबल गलीबल का मतलब होता है ऐसा बंदर जो हर किसी की विश्वास कर लाता है घर किसी की बातों में आ जाता है उससे बोलते हैं गलीबल कि हर किसी बातों में आजाना है ना वन्हों बिलीव्ज एनिवन वेरी इजली गलीबल भी वही है और कुर्टिस भी वही है तो दूसरे कांसर क्या हो जागा डी हो जाएगा ठीक है है थैंक्यू एसपी सारण जी हाँ जी सर ये पटवारी ग्रूप डी दोनों के लिए है ठीक है पटवारी ग्रूप डी दोनों के लिए है आगे देखो भई रिप्रूफ का मतलब बताना है बताया तो रिप्रूफ एक वर्ब है क्रिया है रिप्रूफ का मतलब होता है किसी की भयंकर आलोचना करना क्या होत दमकाना नहीं होगा बस किया होते हैं तो रिप्रूफ का मतलब क्या होते है आलोस नाहीं होता है तरण से ठीक है रिब्यूख है रेप्रीमेंड है ठीक है एनवर वर्ड है फेर पैलीड की पैलीड का मतलब होता है पीला जिसका चेहरा पीला पड़ जाता है उसे बोलते हैं पैलीड ãो बोलते हैं aurait ऐलिड शिनोनिम क्या हो जाएगा ऑप्शन ऱपी भी यह जाएगा फैल ठीक है फ्रेंडली नहीं होगा वर्थलस बेकार कमफॉर्टिंग अराम देने कोई आसवर नहीं होगा बस आपका अप्शन भी पैलिड का पैल ठीक है आगे आपके सामने वर्ड वीनियल का शिनोनिम बताना है दोस्तों पाड़नेबल सोरी फिर डेसिमेटिड का शिनोनिम बताना है फिर डेवस्टेशन का शिनोनिम बताना है उसके बाद में इमंसिपेट का शिनोनिम बताना है तो ये सारे वर्ड सब का आपको शनौनिम बताना है फटाफट आंसर कॉमेंट करें ठीक है रिडिक्यूल का मतलब मजाक उडाना होता है हंसी मजाक उडाना किसी का ठीक है पैलेड का मतलब पीला विल्कुल रिडिक्यूल का मतलब होता है किसी की हंसी उडाना खिल्ली उडाना ठीक है आंसर फटाफ एके सर्मा, सोनुकुमार, नरेंदर मेना, सब लोग आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छे, केलाज चंदर, नरेंदर, हर्भांस जी, इसके भी ठीक है, बहुत अच्छे, ऐसे पार्टिस्पेट करते रहे हैं, तो क्लास का महौल बना रहता है, थैंक्यू परवेन जी, कुशल ज एक बार जो मैंने पढ़ाया है, वो पढ़ लिजे, आपका 90% सलेबस हो जाएगा, ठीक है, और भगवान ने चाहिए, सारे सारे कुशन आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैं पहले ही वो पढ़ा रहा हूँ, जो most expected होते है, किसी भी, ठीक है, पांस्ट मिनिट होए, क्लास टा एल, ठीक है, वीदल का मतलब होता है, कोई ऐसी ची, कोई ऐसा बंदा, जिसके अंदर क्या होता है, बहुता करप्शन होता है, ठीक है, इसे बोलते है, ब्रस्ट बोलते है, क्या बोलते है, ब्रस्ट, उसे बोलते है, वीनल, ये वीनियल है, वीनियल का मतलब होता है, छोटा तो यह इन दोनों के मतलब है वेनियल का मतलब तो Een alarm का शिनॉम का पुछा गया है क्या होगा, option अब का दी होगा, pardnable, pardon का मतलब होता है, screwed abl. ऐसका synonym क्या होगा होगा भैई, destroyed होगा बस है नट captured बांज लेना होता है damaged नुकसान पंचाना होता है वरीट चिंटित होता है तो यह आपके आंसर नहीं होंगे बच के आगे आपका डेश्टर ओजेगो ऑप्शन भी ठीक है next devastation devastation का मतलब होता है तहस नहस संकट या फिर एक तरह से मान सकते को devastation का मतलब होता है next नाबूत कर देने किस चीज़ को ठीक है उसे बोलता है devastation बोलते है ठीक है बरबादी बोल सकते हैं अपनी पासा में बरबादी devastation ठीक है तो इसका synonym क्या होज़ेगा destruction होज़ेगा option a separation अलगा होता है तो वो नहीं होगा construction बनाना होता है यह नहीं होगा threatening डराने वाला होता है तो यह नहीं होगा ठीक है फिर देखो फिर आपका आगे वाला word दिया गया है क्या है emancipate emancipate का मतलब होता है किसी चीज़ को रिहा कर देना रिहाग करना या फिर किसी को आजादी देना क्या देना आजादी देना ठीक है आजाद करना ooh to men sa payed थीक हैgli पुछा गिया है तो लिफ्ट नियोगा लिफ उठा न अउता है रeled उठाना होता है रेज उठाना होता है रेल डिपरेट ऑपशन डी ना लिपरेट बहुत अगाने कर देखा इनके आप आउसर फटाफिट कमेंट करें कमेंट बढ़े करो सर पोच अच्छे आप आउसर करने सुखे हो थोड़ कमेंट ऊपर करना सर वेरी गूट चलिए निच अखर लो करमदर कर लाजी को कॉन्फिदेंस आरे इंगलिस में आजाएगा आजाएगा घबराय निये देखिए मस्तिकेट का सिनोनिम पुछा गया है लेबरियंत का सिनोनिम पुछा गया है और नन प्लस्ट का सिनोनिम पुछा गया है ठीक है आप लोगों ने आंसर कर दिये जोती जी ने कर दिया रानी जी ने कर दिया जी ने कर दिया एक एसर माजी ने कर दिया बहुत अच्छे देखो मस्तिकेट क्या होता है मस्तिकेट होता है ना तो मस्तिकरती करते चुहे ने केट की केट की पूंच को काट लिया ऐसे इसको याद कर लो है ना वैसे musticate का मतलब होता है चबा जाना क्या होता है शबाना समझ गए मस्तिकेट का मतलब चबाना होता है option आपका ऐसे हो जबेगा चू चुक होता है गले में कुछ फच़्जाना bite काटना होता है swelow निगलना होता है ना मस्तिकेट का मतलब क्या होता है दोस्तों चबाना होता है ठीक है फिर नेक्स्ट आपका वर्ड है लेबिरिंथ एक नाउन है संग्या है लेबिरिंथ का मतलब होता है भूल भूलाईया क्या होता है भूल भूलाईया ठीक है भूल भूलाईया लेबिरिंथ इसको आप लोग मे मेज है, कॉनन ड्रम है है, है न है मेज़ not artists पसल था रिडल था एनिगमा था कतक एना इसब का मतलब क्या है बूल भुलईया होता है तो मेज इन ड्रम पसलेकर रिडल ख difyुक्त पात राश्ता होता है इसकाईश्क्रेपर गगन वे मर्थ योगा da impasse का मतलब होता है रहा का रोडा रहा का रोडा जो आपका राश्ता रोग लेता है उसे बोलते हैं अ बास समझद गैं जैसा आप बोलते में वी upright English has been an impasse in getting a government job में जो इंग्लिस है वो रहा का रोड़ा बनी विया government job लगने के लिए ठीक है English has been an impasse in getting a government job ठीक है हमने पहली बार देखे हैं कोई बात नहीं सब चीजे पहली बार कभी ने वो देखते ही हो आगे देखो next word लथार्जिक लथार्जिक का मतलब होता है बहुत ज़्यादा आलसी बहुत ज़्यादा आलसी कल मैंने आपको एक अदर वर्ड कर आया था आपको पता होगा एक मैंने कर आया था आपको ये वाला वर्ड लेजी सबको पता है कि इसका मतलब आलसी होता है लेग मतलब भी आलसी था किसी को अगर याद है कल वाला वर्ड तो बताएं जरा कल एक वर्ड किया था हम लोगों ने किसी का कमेंट नहीं है कल एक वर्ड किया था ये वाला इंडॉलेंट याद होगा इंडॉलेंट का मतलब भी क्या होता है आलसी होता है क्या होता है इंडॉलेंट का मतलब आलसी ठीक है जो डोलता नहीं है इंडॉलेंट ठीक है लथार जी आलसी है तो इस कांसर क्या हो जाएगा बता हो आंसर हो जाएगा ऑप्शन भी लेजी ठीक ह है energetic उर्जा संपन नहीं होगा लीतल गोता है अंपलका उतल गातक हिर्टलेत्ल का मतलत ते गाय तक लीगल होता है कांदुन सम्मथ जो भी आप कहांसर नहीं होना चाहिए तो आप कहांसर ने बता दिए 11 मैंसे कितने question correct होने चाहिए ये कौन सा rule है सारे correct करो कौन मना करता है सारे correct करेजिए क्या 11 12 जितने question आई सारे correct करने आप हो ठीक है non plus पूछा गया देखो non plus का मतलब होता है बहुत confused क्या बोलते हैं इसको confused ठीक है क्या बोलते हो confused देखो non plus है इसका शनोनिम है बड़ा भाई है बड़े अच्छा वर्ड़ है याद यह भी लिख लेना एडल्ड लिख लेना एडल्ड एडल्ड डी एडल्ड का मतलब ही confused है नन प्लस्ट का मतलब क्या है confused है तो इसको सिनोनिम पुछा गया है क्या हो जाएगा option बी हो जाएगा आपका पजल्ड ठीक है injurious गातक होता है अब्यूजू अपमान जनक होता है enormous बहुत विशाल होता है बहुत बड़ा होता है विशाल ठीक है चलिए आगे वाले questions आपके सामने है फटाफट answer करें देखे बड़साद का मौसम हो रखा है बिजली की आवाज आ रही है तो हो सकता है कि असानक लाइट चली जाए और वीडियो बंद हो जाए ठीक है तो कोई पता नहीं है तो फटाफट चाप आप answer करते रहें अस्तार नहीं का लाइट चली के तो इसके जिम्मदार हम नहीं होंगे ठीक है डॉर्मेंट भी आलसी है बहुत अच्छे इसका भी comedy का वर्ड याद अग है डॉर्मेंट का मतलब भी आलसी बहुत अच्छे अच्छे अच्छ तो लुक अट अप देखो और क्या मतलब है इसका क्या बोलना चाहरे सर पेपर कब है ग्रूप डिक पेपर की बात करें जून के अंद पेपर होगा इसका हाँ जी चंद्रकलाज जी हम लोग अपना ज्यान रखेंगे ठीक है थैंक यू सर मैं बहुत दिनों से हाई कोट के लिए क्लास के लिए परिशान था अब मेरी परिशान दूर हो सकती है बिलकुल हो सकती सर गनेज जी चली देखो हुडविंक रैशनल अबॉर्ट्यू इन्खव इनके आपको शिनोनिम बताने थे ठीक है बहुत अशे आप लोग का आंसर करना सुरू कर चुकह हों देखो हुडविंक क्या होता है हुडविंक का मतलब होता है किसी बंदे को दोखा देना जाल साजी करना क्या बोलते हैं? चल करना, दोखा देना, जाल साजी करना आप पता है ना एक तरह की जैकेट हाँ हुड वाली हुड का मतलब होता है कि आपने सर दख लेते हो, मुह दख लेते हो तो अगर कोई बंदा किसी का दोखा करना चाहता है या कोई ऐसा इल्लिगल काम करना जाता है तो क्या करेगा अपना हुड से मुझ डख लेगा ना समझ गए तो हुड विंक होता है दोखा देना ऑप्शन ए हो जागा डिसी विसका नेगेड का मतले बना करना होता है क्या हुजआ रोजकल हो जाएगा लडेबल का मतलब क्या होता है क्या होते है याठ का मतलब प्रसंस नहीं है को मेरे हिंदी इती सही नहीं है तो मम प्लीज माइंड मत करना एगनिवल स्विकारी होता है tidy होता है, सजा हुआ, ठीक है, तयार इसे बोलते हैं, सजा हुआ, तयार, साफ सुथरा, ठीक है, next देखो word आपका about you, about you का मतलब होता है, fruitful है, fruitless बोलते हैं, इसको, क्या बोलते है, fruitless, ठीक है, about का मतलब होता है, आप देखा होगा, आप लोगोने, कि about the update, आपने update को about कर देता, अबोर्ड का मतलब होता है किस चीज को बीच में छोड़ देना आदा काम करना और छोड़ देना उसे अबोर्ड कहते हैं अबोर्ड का मतलब होता है जिस काम को आपने छोड़ दिया फूर्ट फूर्ट फूर्फूल तो होगा निस्फल बोलते हैं इंदी में क्या बोलते हैं मैं बहुत सारा ठीक है next है innocuous innocuous का मतलव होता है harmless क्या होता है harmless ठीक है जो आपको नुक्सान नहीं पहुंचा सकता है उसे बोलते innocuous कहते है ठीक है sinonim पुचा गया है innocent तो बोला होता है बिलकुल नहीं होगा innovative बिलकुल नहीं in offensive हो सकता है ओपिशन डी इंटरें इनरमोस्ट सबसे अंदर वाला ये भी नहीं होगा तो आपसके आपका ऑप्सक्राइब क्या हो जगा इन उफेंसी हो जाएगा इन उफेंसी का मतलब होता है जो किसी को नुकसान न पहुंचाए जो किसी के बाहुनों को आहत ना करें आहत ना करने वाल समझ गए चलिए आगे वाले कुश्चन है फटा फटा आंसर करें कुश्चन बेश तक बताने कि in the following questions out of four alternatives choose the word which best opposite बताने बहिया opposite पहला कुश्चन है insolent फिर है फिर भी insolent है दूसरा वाला भी फिर forlorn है फिर squander है ठीक है बर्सा शुरू हो चुकी है तो अगर light चली जाए तो please mind मत करना हो जाएंगे बिलकुल जाएंगे हाँ सर लाइट जा सकती है तो पता नहीं है ठीक है फटा फटा आंसो करें भाया फटा फटा आंसो करें चिंद के भी लाइट है आप वीडियो देख रहे हैं बिक्ते दे आंदी चल रही है खतरनाक वाली जोती जी भार मत निकल लिए गार एक है कि अलवर में करूणारक वाइडस बगवां कर दूरी रहे है को अब लोगों से अचा अभी अभी एक अफ़ार वड़ी आपने सुना होगा मुझे बड़ी अश्यायी कि देशी सराफ देशी सराव से कॉरना वारिस ठीक हो जाता है किस ने या आफ़ार सुनी है मुझे अध कि मुदर कॉमेंट में जानना है कुछ पता नहीं सब मेरिट का तो कि फर्स्टाम एक्जाम होने वाला ग्रूप दी का को पता नहीं है कि चलो देखो दरा कुशन देखते हैं लोग पहला कुशन है इन्सॉलेंट इन्सॉलेंट का मतलब होता है अबद्र बत्तमीज सबने सुनी है सबने सबने सुनी है तो यह कुशन कर लेते हैं उसके बाद मात की लास हम लोग ओर करते हैं फिर हम लोग कल से बढ़ेंगे ठीक है सबने सुनी अफ़ा वेरिगोड विशास मत करिएगा भाई पीना माश्रू कर देना देखो भाई इन्सॉलेंट का मतलब होता है अब बद्र बत्तमीज इसका ऑपोजित पुछा गया है इस करपिलेस का मतलब होता है बेहत सांधान ठीक है यह नहीं होगा इमोल्य इमोल्येंट का मतलब होता है ऐसी कोछी जो बहुत जादा क्या सौफ्ट एंड सूधिंग हो होता है डैफिंट आवज्या करने वाला होता है जो किसी के आजइए नहीं मालता अग्ल अवंतार यूज इस दिन अधकर रवी होता होता है कि इस का मेर्थ का होजाएगा आपका मैंडली हो जाएगा ठटिक है कि अजुर्ण कवर नवारस ही नहीं होता इस को जो नहीं के दो unserem काम ट होता है and LOL का मतलब क्या होता है फॉर्लों का मतलब दुखी आत्मा जो बहब जिंदगी से दुखी है फील कंग ठोटे है हर्ट तरह से दुखी ए तो for lon है क्या है Bolsonaro ठीक है तो इसका पुछा गया एंटोनियम दुखी है तो उल्टा क्या हो जाएगा जोईफूल हो जाएगा आनन दित लखी तो नहीं होगा fortunate का मतलब खुशकिस्मत होता है ठीक है वो भी नहीं होगा free आज़ाद होता है वो भी नहीं होगा फिर squander है squander का मतलब होता है पैसे उड़ाना क्या मतलब होता है स्किंप स्किंप का मतलब होता है पैसे बचाना श्क्वेंडर का मतलब खर्ज करना और क्तिया को क्या हो वह भई बचाना ठीक है तो आपके सामने यह वाले चीजे थी मेरे खयाल से आपको समझना आया होगा इसके बाद में जो वर्ट समुलोग कल करेंगे आज लाइट जाने कि कल मिलेंगे हम लोग गुट नाइट